हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, railway nursing officer special video लेकर आ चुका हूं। जी हां, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बनने वाली है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को शेयर कर दो। जी हां दोस्तों, रेलवे नर्स भर्ती 2024 दोस्तों रेलवे की तरफ से आपको बता दें 1350 पदों पर पैरामेडिकल कैटेगरीज की वैकेंसी आ रही है। मैंने आपको ऑफिशियल नोटिस की जानकारी वीडियो के माध्यम से पहले ही दे दी है, आप सभी लोगों ने देख भी लिया है। आपको बता दें तो जो 1350 पदों पर रेलवे में पैरामेडिकल कैटेगरीज की वैकेंसी आ रही है, उसमें दोस्तों नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी आ रही है जो कि 678 वैकेंसी है। और 1350 वैकेंसी में सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है नर्सिंग की होने वाली है, 678 वैकेंसी नर्सिंग ऑफिसर की आ रही है। तो जी हाँ, सबसे पहले हम आपको जानकारी देंगे कि रेलवे में जो है जो वैकेंसी आ रही है रेलवे में 678 पदों पर नर्सिंग की, ये बिल्कुल ऑफिशियली नोटिस भी आ चुका है। तो इसमें जो है नर्सिंग ऑफिसर के लिए क्वालिफिकेशन क्या होगी, योग्यता क्या होगी, इसकी ऑफिशियल जानकारी मैं ओल्ड नोटिफिकेशन जो आप लोगों का 2019 में विज्ञापन निकाला गया था उसके अनुसार जो है क्या क्वालिफिकेशन है, इसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। क्लियर हो चुका है? जी हाँ, तो रेलवे नर्सिंग ऑफिसर 678 पदों पर जो वैकेंसी आ रही है, ये वैकेंसी कब तक आएगी और कब से ऑनलाइन शुरू होगा, इसकी जानकारी देंगे। इसके साथ ही इसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, इसकी जानकारी देंगे। क्लियर हो चुका है, नो डाउट। इसके बाद दोस्तों इस नर्सिंग के लिए एज लिमिट क्या होगा, एज क्राइटेरिया क्या होगा, इसकी भी जानकारी देंगे। नर्सिंग में जीएनएम फॉर्म भर सकते हैं या नहीं, इसकी जानकारी देंगे। साथ ही रेलवे नर्सिंग ऑफिसर में क्या बिना एक्सपीरियंस के जीएनएम फॉर्म भर सकते हैं या नहीं, इसकी भी जानकारी देंगे। साथ ही रेलवे में या फिर आपने बीएससी नर्सिंग कर रखा है या आपने जीएनएम कर रखा है, अगर आप लोग रेलवे नर्सिंग के लिए फॉर्म भरने वाले हो और आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, बिल्कुल फ्रेशर हो, तो क्या आप लोग फॉर्म भर सकते हो या नहीं, इसकी भी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। इसके साथ ही नर्सिंग एप्लीकेशन फ़ीस क्या होगी, इसकी जानकारी देंगे और नर्सिंग ऑफिसर के लिए सैलरी कितनी मिलेगी, इसकी जानकारी देंगे। बाकी नर्सिंग ऑफिसर का एग्जाम सेंटर क्या होगा, नर्सिंग ऑफिसर के लिए सिलेबस क्या होगा, इसकी अलग वीडियो मिलने वाली है। बाकी मैं आपको इस वीडियो में एक एक पॉइंट की जानकारी बिल्कुल ऑफिशियल देने वाला हूं। सबसे पहले चलिए, जो रेलवे ने 18 जून की डेट में नोटिस निकाला है उस नोटिस को मैं आपको दिखा दूं और मैं आपको बता दूं कि रेलवे में स्टाफ नर्स की कितनी वैकेंसी आ रही है। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे क्वालिफिकेशन, एज और क्वालिफिकेशंस के साथ एप्लीकेशन फीस, सैलरी के बारे में। तो चलिए नोटिस दिखा देते हैं एक सेकंड के लिए।
देखिए दोस्तों, यहाँ पे नोटिस ओपन हो चुका है। भारत सरकार, government of India, ministry of railways, rail मंत्रालय, railway board, new Delhi, date mention है टेन जून 2024। यहाँ पे आप लोग देखो कि वैकेंसी की जो डिटेल्स है, जो है जो वैकेंसी की डिटेल्स है वो I R M S portal पर अपडेट किया गया है। वहीं से ये नोटिस की जानकारी निकल के आ रही है, ये वैकेंसी की जानकारी निकल के आ रही है। यहाँ पे देखिए staff nurse, nursing officer level seven के तहत सैलरी मिलेगी। याद रखिए बहुत ही ज़बरदस्त सैलरी मिलेगी। और ये देखिए नर्सिंग स्टाफ नर्स नंबर सिक्स, यहाँ पे छः सौ अठहत्तर वैकेंसी है, तो six hundred seventy eight vacancy railway में नर्सिंग की आ रही है। चलिए अब ओल्ड नोटिफिकेशन के अनुसार क्वालिफिकेशंस देख लेते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो ओल्ड नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है, जिसका सी ई एन नंबर है zero two oblique two two thousand nineteen, government of India, ministry of railway, railway recruitment board, R R B. अभी यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो टोटल वैकेंसी थी एक हज़ार नौ सौ सैंतीस वैकेंसी, लेकिन अब की बार एक हज़ार तीन सौ पचास पदों पर वैकेंसी आ रही है। पिछली बार देखिए सोलह पोजीशन पर ये वैकेंसी निकाली गई थी, लेकिन अब की बार बाईस पोजीशन पर वैकेंसी निकाली जाएगी। दो हज़ार उन्नीस में नर्सिंग की वैकेंसी थी ग्यारह सौ नौ वैकेंसी थी, अब की बार छः सौ अठहत्तर वैकेंसी आ रही है। नो डाउट, जी हाँ। लेवल सेवन के तहत सैलरी मिलेगी, याद रखिएगा। अब की बार भी लेवल सेवन के तहत सैलरी मिलेगी, जो कि आपकी इनिशियल पे रहेगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये, और आपकी जो मेडिकल स्टैंडर्ड रहेगी ये सी वन रहेगी। और अब की बार जो वैकेंसी रहेगी ये सिक्स हंड्रेड सेवेंटी एट वैकेंसी रहने वाली है। टोटल वैकेंसी अब की बार रहेगी एक हज़ार तीन सौ पचास वैकेंसी रहेगी, याद रखिए। अभी यहाँ पे नीचे आप लोग आओगे तो यहाँ पे क्वालिफिकेशंस की जानकारी है। नंबर टू देखिए नर्सिंग ऑफिसर या फिर बोलेंगे स्टाफ नर्स, लेवल सेवन के तहत सैलरी मिलेगी, जो कि इनिशियल पे रहेगी आपकी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। ये आपकी बेसिक सैलरी रहेगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। इसके अलावा आपको बहुत सारे बेनिफिट दिए जाएंगे, टी ए डी आपको दिया जाएगा। और अगर आप लोग देखोगे तो नर्सिंग के लिए लोअर एज मिनिमम जो एज है ट्वेंटी ईयर्स यहाँ पे रखी गई है। क्लियर हो चुका है, जी हाँ। और मैक्सिमम एज क्राइटेरिया चालीस वर्ष रखी गई है। इसके अलावा भी ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एससी एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। तो यहाँ पे अगर आप लोगों की जो एज होने वाली है मैं आपको बता दूँ तो ट्वेंटी से लेकर फोर्टी ईयर्स यहाँ पे आपकी एज होगी। इसके अलावा ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट भी मिलेगी, यानी कि ओबीसी के लिए ट्वेंटी से लेकर फोर्टी थ्री ईयर्स यहाँ पे एज क्राइटेरिया हो जाएगा। वहीं एससी एसटी के लिए ट्वेंटी से लेकर फोर्टी फाइव ईयर्स यहाँ पे एज क्राइटेरिया हो जाएगा। और ट्वेंटी से लेकर जो फोर्टी ईयर्स एज क्राइटेरिया है यह ई डब्ल्यू एस के लिए है और you are category के लिए है। क्लियर हो चुका है। मेडिकल स्टैंडर्ड आपका सी वन होगा। क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं तो देखिए इसमें अनुभव नहीं चाहिए, रेलवे नर्सिंग ऑफिसर में बिल्कुल अनुभव नहीं चाहिए, फ्रेशर यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। अगर आपने जीएनएम का रखा है और बिल्कुल फ्रेशर हो, एक साल का भी एक्सपीरियंस नहीं है, छः महीने छोड़ो एक महीने का भी अगर आपके पास दोस्तों एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप लोग फॉर्म भर सकते हो।
तो रेलवे में नर्सिंग के फॉर्म भरने के लिए जीएनएम के पास एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, जीएनएम फ्रेशर फॉर्म भर सकते हो। इसके अलावा जिन्होंने बीएससी नर्सिंग कर रखा है वे भी बिल्कुल फ्रेशर यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। पूरे भारत से आप लोग फॉर्म भर सकते हो, एक ही जोन से एक ही फॉर्म आप लोग भर सकते हो। अगर आप लोग गोरखपुर के रहने वाले हो या उत्तर प्रदेश के रहने वाले हो तो आप लोग इलाहाबाद से फॉर्म भर सकते हो या फिर गोरखपुर से फॉर्म भर सकते हो या पूरे भारत में किसी भी जोन से आप लोग फॉर्म भर सकते हो, लेकिन आप लोग एक ही जोन से जो है फॉर्म यहाँ पे भर सकते हो, याद रखिएगा। क्लियर हो चुका है? जी हाँ। तो एज के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है, रेलवे नर्सिंग ऑफिसर एज के बारे में जानकारी दे दी है, मेडिकल स्टैंडर्ड के बारे में जानकारी दे दी है, क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी दे दी है, सैलरी के बारे में जानकारी दे दी है, दो हज़ार उन्नीस में नर्सिंग में कितनी वैकेंसी थी इसकी जानकारी दे दी है, दो हज़ार उन्नीस में कितने पोजीशन पर भर्ती आई थी इसकी जानकारी दे दी है, दो हज़ार उन्नीस में टोटल कितनी वैकेंसी थी इसकी जानकारी दे दी है और दो हज़ार चौबीस में बाईस पोजीशन पर भर्ती आ रही है। नर्सिंग की 678 वैकेंसी है और दो हज़ार चौबीस में बाईस पोजीशन के साथ है एक हज़ार तीन सौ पचास पदों पर वैकेंसी आ रही है। आप बात करें कि दो हज़ार चौबीस में वैकेंसी कब आएगी, तो कैलेंडर मैंने आपको बताया था कि कैलेंडर में बोला गया है कि जुलाई से लेकर सितंबर के बीच में जो है आपकी वैकेंसी आएगी। तो जुलाई से लेकर पंद्रह अगस्त के बीच में आप लोगों का यानी कि रेलवे पैरामेडिकल कैटेगरीज की यहाँ पे वैकेंसी आ रही है, याद रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जुलाई से लेकर सितंबर के बीच में एनटीपीसी की भी वैकेंसी आ जाएगी, जेई की भी वैकेंसी आ जाएगी और पैरामेडिकल कैटेगरीज की वैकेंसी आ जाएगी। बिल्कुल 101% गारंटी है, याद रखिए। तो सब कुछ तो मैंने आपको क्लियर कर दिया है। एप्लीकेशन फ़ीस चलिए एक बार देख लेते हैं, बाकी सिलेबस और एग्जाम सेंटर की वीडियो अलग से आएगी। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखोगे तो एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम आपको जानकारी दे देते हैं तो यहाँ पे देखिए ऑल कैंडिडेट की अगर हम बात करते हैं तो ऑल कैंडिडेट पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगेगी। और जब आप लोग एग्जाम में बैठोगे, एग्जाम देने के बाद फोर हंड्रेड जो है आपके बैंक अकाउंट में रिफंड हो जाएंगे। तो पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी। अगर हम बात करते हैं तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे जो है लगने वाली है। क्लियर हो चुका है, जिसमें से चार सौ रुपये जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस चार्ज है ये जो है आपकी रिफंड हो जाएगी। और वहीं और जो एस सी एस टी या एक्स सर्विस मैन से जो है या जो फीमेल हैं वे लोगों के लिए अगर हम बात करते हैं तो उनके लिए दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी। और अगर आप लोग एग्जाम में बैठोगे तो दो सौ पचास रुपये आपका रिफंड यहाँ पे हो जाएगा। धन्यवाद।